नमस्कार, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। रूस और यूक्रेन पूरी दुनिया के लिए एक चिंता का विषय बने हुए हैं। तकरीबन 9-10 दिन हो गए हैं युद्ध चलते हुए। जिस तरह से रूस की सेना वहां पहुंची, बहुत अहम शहरों और इलाकों पर उसने अपना कब्जा जमाया है। आखिर 9-10 दिन में किस तरह से यूक्रेन और ये जो पूरा संकट है इसे हम देखें। दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। प्रबीर, हम आपसे जानना चाहते हैं कि आज नौवां दसवां दिन है, 24 फरवरी से यह पूरा घटनाक्रम आ, सामने है। जो नक्शा हमें दिखाई दे रहा है उससे ये लग रहा है कि हर तरफ रूस पहुंच चुका है, रूस की सेना पहुंच चुकी है। आ, किस तरह से आज हम इसे देखें और भविष्य किस तरह से आपको लगता है कि ये जो नक्शा आ, नक्शे में रूस की पहुंच और पकड़ बढ़ी है, इससे लगता है कि चारों तरफ से रूस अंदर पहुंच चुका है, अहम ठिकानों पर है,
देखिए, पहली बात तो चारों तरफ नहीं, तीन तरफ से वो इसका उनके फौजें बढ़ी है। एक तो कीव जो उनकी पूरी सेंटर है, एक हिसाब से राजधानी है, तो उसके ऊपर उनकी फौजें इस वक्त घेरने की स्थिति में है।
राजधानी है,
वो वेस्ट से, ईस्ट से, सेंटर से कहे, तीनों तरफ ऊपर से उनकी फौजें वहाँ कीव को घेरने में लगा हुआ है इस वक्त, तो वो दिख रहा है आपको मैप में। दूसरी बात है कि नीचे कि डॉनबास जो उनकी ईस्टर्न रीजन है, तो वहाँ पर उनके सेनाएं दो तरफ से हमला किए हैं, एक ऊपर से और एक नीचे से, क्राइमिया के क्राइमिया की तरफ से किया है। और एक निशाना मारियापुल है जहाँ पर उनकी सेनाएं हैं, ख़ास तौर से एज़ोव बटालियन जिसको काफ़ी राइट विंग फैशिस्ट माना जाता है, वहाँ पर उनकी काफ़ी ताकत है, तो उस पर हमला है। और डॉनबास को अलग करने के लिए वो हमला जारी है, क्योंकि वहाँ पर यूक्रेन के करीब आधी सेनाएं कहा जाता है कि वहीं पर है, तो डॉनबास में है, बॉर्डर में जहाँ पर लाइन ऑफ कंट्रोल के इस पार है।
डॉनबास में है,
तो अगर उनको घेर लिया जाता है या उनको विध्वस्त किया जाता है तो यूक्रेन की आधी मिलिट्री ताकत वहाँ ख़त्म होने की संभावनाएं हैं। तो ये उनका एक लक्ष्य है। और एक ओडेसा शहर जहाँ पर भी एक न्यूक्लियर, जहाँ पर ओडेसा शहर जहाँ पर उनकी एक मैरीटाइम एक ताकत है, पोर्ट है, तो उस पर भी उनका
जो बहुत अहम बंदरगाह है ब्लैक सी और उसके से जुड़ा हुआ।
बंदरगाह है। हाँ, तो वो ब्लैक सी की जो पूरा तट है उसको कंट्रोल करने की एक लक्ष्य दिखता है, दिखाई पड़ता है रूस की इस पे है। तो वेस्टर्न इलाके में इनका अभी तक कोई दखलंदाजी नहीं है।
जी, लेकिन इसी बीच
वो रूट्स खुला छोड़ दिया गया है जहाँ से लोग जाके पोलैंड में, रूमे और दूसरे जगहों पे वहाँ से जा सकते हैं, मोल्डोवा, दूसरे मुल्कों में पहुंच सकते। रिफ्यूजीज़ के लिए खुला दरवाज़ा छोड़ दिया गया वहाँ पे। और अभी जो बातचीत आ रही है कि एक
परमाणु संयंत्र पे।
नहीं, अभी एक एक टेम्पररी सीज फायर किया है कि सिविलियन लोगों को वो कॉरिडोर दे जहाँ से, जहाँ लड़ाई चल रही है वहाँ से वो लोग विड्रॉ कर सकते हैं। जैसे खारकीव में हिंदुस्तानी बच्चे भी वहाँ काफ़ी वहाँ पर आइसोलेटेड है। इन जगहों से सिविलियन एरियाज जहाँ पर लड़ाई में काफ़ी लोग फंसे हुए हैं, उनको निकलने के लिए सिविलियन रूट्स खोलने के लिए एक टेम्पररी ट्रूस की बातचीत इस वक्त है और लगता है कि ये कामयाब है इस वक्त, पर एक टेम्पररी ट्रूस है, लंबा लंबे अरसे के लिए नहीं है। तो अगर आप देखें मैप को तो इस पर आप देखेंगे कि ये एरोज जो है वो दर्शाते हैं कि रूस की फौजें किधर से कहाँ आ रही है। तो उसमें न्यूक्लियर प्लांट्स भी है, चेरनोबिल था, अब ज़ापोरिजिया प्लांट भी है।
जी, क्योंकि जहाँ जापोरिजिया पे जिस तरह से कब्जा रूस ने जताया, जमा लिया है, कब्जा हो गया है, तो उसके बाद आशंकाएं और तेज हैं कि और यूक्रेन क्योंकि परमाणु संयंत्रों के लिए बहुत अहमियत रखता है, बहुत कई परमाणु संयंत्र हैं, जापोरिजिया को भी एक बहुत बड़ा परमाणु संयंत्र के रूप में विश्व भर में मान्यता है, नौवां नंबर है दुनिया भर में इसका। तो इसे कैसे देखा जाए, क्योंकि एक आशंकाएं परमाणु संयंत्रों को लेकर और उनकी ताकतों, जो हमला हो रहा है तो कितनी दूर है रिएक्टर से, बाकी चीज़ों पर चिंताएं जाहिर की जा रही है।
देखिए, ये यूरोप के सबसे बड़ा पावर न्यूक्लियर प्लांट है, पावर प्लांट है। इसमें छः न्यूक्लियर रिएक्टर्स है जो कि एक हज़ार मेगावाट उत्पादन करती है। अगर आप पावर प्लांट को देखें तो आप देखेंगे कि इधर छः रिएक्टर्स की है, जहाँ पर आप देखेंगे छः रिएक्टर्स है और जो फ्यूल हैंडलिंग फैसिलिटीज़ कहते हैं, जिस न्यूक्लियर रॉड जाते हैं उनको ठंडा करना, उसको स्टोर करना, उसकी फैसिलिटीज़ इधर है। ये प्लांट के दायरे के अंदर है। अगर आप देखें उसमें बाउंड्री वॉल देखें, दायरे के अंदर है। उसको बाहर एक ट्रेनिंग सेंटर था, वो दायरे के अंदर नहीं है, बाहर है।
जी,
ट्रेनिंग सेंटर में आग आग जाने की बात हुई थी, वहाँ पर लड़ाई में आग जानी हुई है लगता है, क्योंकि वो तस्वीरें आई है और उसके बाद उसको बुझा दिया गया है।
जो तस्वीरें आई हैं सब, जी।
तो हम पहले दिन से इस चर्चा में रहे हैं कि यहाँ पर न्यूक्लियर रिएक्टर्स है। चेरनोबिल की बात पहले ही आ चुकी है कि चेरनोबिल पहले पहले कुछ दिनों में ही कब्जा किया था रूस ने। और भी दो पावर प्लांट्स है जहाँ पर अभी अभी तक यूक्रेन की कंट्रोल है। तो ये रिएक्टर्स सिर्फ रिएक्टर के रूप में नहीं देखना चाहिए। यहाँ पर अगर कुछ होता है, ऐसा नहीं कि उसमें मार करने की ज़रूरत है, पर अगर वहाँ से लोग छोड़ के चले जाते हैं जंग के डर से, वहाँ पर अगर कुछ चीज़ें बिगड़ जाती है तो वहाँ पर चेरनोबिल हो, फुकुशिमा हो, हम देख चुके हैं न्यूक्लियर एक्सीडेंट कितना भयानक हो सकता है। तो ये इसीलिए जंग में, एक जंग के बीच में न्यूक्लियर रिएक्टर से दुनिया के लिए अच्छी बात नहीं है। और दूसरी बात हम जो पहले भी कह चुके हैं कि जब न्यूक्लियर बात करते हैं कि न्यूक्लियर मिसाइल्स, न्यूक्लियर अस्त्रों की भी बात बात इसमें आती है, क्योंकि यहाँ पर इस जंग का जड़ वो भी है कि क्या ऐसे मिसाइल्स रूस के बॉर्डर में रखी जा रही थी, क्या ऐसे मिसाइल्स रखने की बात चल रही थी यूक्रेन में, क्या यूक्रेन अगर NATO में शामिल होएगा होता तो ये सब संभावना संभावनाएं बढ़ती है। और जब तक NATO की क्या लक्ष्य था रूस के बारे में, ये हम इसमें शामिल चर्चा में शामिल नहीं करेंगे, तब तक हम समझ नहीं पाएंगे हो क्या रहा है, पूरी तस्वीर सामने
पूरी तस्वीर सामने नहीं आएगी कि दरअसल ये युद्ध क्यों हुआ और इसकी पृष्ठभूमि क्या है,
पृष्ठभूमि क्या है। इसके लिए ये नहीं है कि जंग इन पृष्ठ इस पृष्ठभूमि के साथ साथ जंग अवसंभावी था, ये जायज़ जायज़ नाजायज़ भी विषय में मैं नहीं जा रहा हूँ, पर इसकी अगर देखी जाए तो इसकी पृष्ठभूमि भी देखनी पड़ेगी और आगे चल के मुल्कें इसके बारे में क्या सोच रहा है ये भी सोच देखने पड़ेगी, क्योंकि अभी तक कोई जिसे कहते हैं ऑफ रैम्प, शांति कैसे फिर लाया जा सकता है, उस चर्चा में हम अभी तक पहुंचे नहीं है।
या जंग को जायज ठहराना,
अभी तक जंग की चर्चा में है। मेरे ख्याल से सबसे खतरनाक बात यही है कि अभी भी कैसे शांति पुनर्स्थापना की जा सकती यूक्रेन में और इस पूरे इलाके में, उसकी चर्चा अभी तक कोई करने के लिए तैयार नहीं है। अब रूस की मिलिट्री इंटरवेंशन जारी है, अग, अग्रगति उसकी जारी है, और उसके साथ साथ इकोनॉमिक हमला जो इन इनकी तरफ से हुई है, यूरोपियन यूरोपियन यूनियन अमेरिका की तरफ से हुई है, यूरो इकोनॉमिक sanctions इनकी तरफ से आक्रमण जारी है, और दोनों के जो लगता है जो रवैया है इसमें they are willing to fight this war to the last Ukrainian.
जो sanctions हैं सारे, जी जी Ji, मतलब आख, आखिरी यूके यूक्रेन के नागरिक की कुर्बानी देने के लिए तैयारी है।
America भी, यूरोपियन यूनियन भी इस वक्त दोनों तैयार, दोनों तैयार पक्ष तैयार है, और उसको झोंकने के लिए, इस आग में झोंकने के लिए झोंकने के लिए वेस्ट काफ़ी हद तक ज़्यादा दाई है।
अभी जो sanctions लगे हैं russia पर, रूस पे जो sanctions लगे हैं, इनसे कितना असर पड़ेगा रूस पर? क्योंकि काफ़ी डिटेल sanctions के बारे में अब धीरे धीरे सामने आया है। कुछ चीज़ें बहुत सलीके से बाहर कर दी गई हैं जिस पर यूरोपीय देश बहुत हद तक निर्भर हैं रूस पर। तो ये जो sanctions हैं इसका कितना असर पड़ेगा और क्या रूस इन sanctions के दबाव में युद्ध का या जो उसने पूरा इंटरवेंशन किया है, इन्वेजन किया है, वो रुकेगा कुछ?
देखिए, आखिरी सवाल का पहले जवाब देता हूँ कि इसकी इकोनॉमिक sanctions का ऐसा कोई इमीडिएट इम्पैक्ट नहीं पड़ने वाला है, वो तो सभी मानते हैं। तो रूस को लंबे अरसे में क्या होगा, एक साल, छः महीना, दो साल, जिसकी बात हो रही हो रही है, तो उसमें इमीडिएट इसके डर के मारे रूस बैठ जाएगा, हथियार घेर देगा, ये होने वाला नहीं है, क्योंकि रूस जानता था कि इस उस पर सैंक्शन लगने वाला है जंग में, अगर वो जाएगा तो सैंक्शन लगेगा। इस पर मैं पहले रूस के ऊपर क्या होगा ये बताऊंगा, ये बताना चाहूँगा, और दूसरी बात इस पर यह भी जोड़ना चाहूँगा दुनिया के लिए यह क्या दर्शाता है। तो इकोनॉमिक sanctions इकोनॉमिक वॉर है। अगर आप देखें वॉर की संज्ञा संज्ञा अगर देखें, डेफिनेशन अगर देखें, तो इकोनॉमिक वॉर ये भी जंग है। तो ये जंग है, इनका मिलिट्री attack रहा है जो आप यूक्रेन के बारे में चर्चा कर रहे हैं, पर ये जो attack है आर्थिक जंग किया है, these are by definitions acts of war.
जी। उसके जवाब में उन्होंने आर्थिक जंग की है।
UN definition में भी इसको एक्ट ऑफ वॉर माना जाएगा। ये ये भी नाजायज़ है।
एक आखिरी सवाल आपसे कि जिस तरह से हमले हो रहे हैं, जो लोग वापस जा रहे हैं, उसका एक नस्ली स्वर बहुत परेशान करने वाला है। भारतीय भी जो छात्र पढ़ने गए हैं उनके ऊपर जब वो वापस आ रहे हैं तो नस्ली पूरा का पूरा जो रवैया है, हमलों का जो रवैया है, बातचीत का जो रवैया है, जो भेदभाव है, ये बड़ा परेशान करने वाला है। और क्योंकि हमारे लिए और ज़्यादा चिंता का विषय है, क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में भारतीय बच्चे वहाँ पढ़ रहे हैं, लगातार उनके संदेश, लगातार एक वो जो पूरा का पूरा चैनल खुला है कि किस तरह से उनकी वापसी हो।
देखिए, ये तो सवाल बहुत पहले ही हमारे सामने आना चाहिए था। जब इराक पे हमला होता, अफ़गानिस्तान पे होता, लीबिया पे होता, सीरिया पे होता है, तब यूरोप या अमेरिका में इसकी चर्चा नहीं होता कि इतना बड़ा, इतने बड़े संख्या में लोग मारे जा रहे हैं। पर जब यूक्रेन में रूस का हमला हुआ, जंग छेड़ा, तब ये बातें आई कि ब्लॉन्ड हेयर, ब्लू आइड लोगों जब हमला होता है तब बड़े हम इमोशनल हो जाते हैं। उनकी एंकर्स ने तक कहा कि ये सिविलाइज्ड शहर है किएव, इराक अफ़गानिस्तान जैसा नहीं है। हालांकि इराक, सीरिया ये तो सभ्यता के शुरुआत वहाँ से हुई थी, वो फर्टाइल क्रेसेंट से शुरू हुई थी, तो वो सब भूल जाते हैं। तो एक नस्लवाद और जंग का एक गहरा संबंध है। जब दूसरे कॉन्टिनेंट में होता, अफ्रीका में होता है, वेस्ट एशिया में होता है, तब वो जंग एक इवनिंग टीवी के रूप में होता है। आप डिनर करते वक्त देखते हैं कौन किसको कितना मार रहा है, और उसको लगता है कि टेलीविज़न एक क्या कहेंगे, एक सीरियल के तरह आप जंग देखते हैं हर रात को। इराक में हमें याद है इसी तरह सद्दाम हुसैन की ऊपर जो हमला हुए थे इसी तरह पेश किया जाता था। तो यूक्रेन में जब हुआ है, दो चीज़ें साफ है। एक तो है कि वेस्ट का इसमें बहुत हमदर्दी हुआ है। हमदर्दी होना बहुत अच्छी बात है, जंग के हर विक्टिम के लिए वो हमदर्दी होना चाहिए। आज भी अफ्रीका में जंग चल रहा है, सीरिया में जंग चल रहा है, पैलेस्टाइन ऑक्यूपाइड पैलेस्टाइन है, उस पर जंग चल रहा है, वहाँ पर वो हमदर्दी हमें दिखाई नहीं पड़ता। पर यूक्रेन में आ रहा है हमदर्दी, अच्छी बात है, पर उसके साथ साथ जो दिख रहा है, जो आपने कहा नस्लवाद का चेहरा जो दिख रहा है, वो साफ है कि पहले यूक्रेनियन सिटीजन्स को जाने दिया जा रहा है, ट्रेन में चढ़ने दिया जा रहा है, बस पे चढ़ने दिया जा रहा है। विदेशी बच्चे जो है, चाहे अफ्रीका को हो चाहे इंडिया का हो, उनको कह रहा है बाद में।
हम्म।
और उनके उनकी जब पोलैंड में जा रहे हैं तो पोलैंड के बॉर्डर गार्ड्स भी उसके साथ अच्छे सलूक नहीं कर रहे हैं।
हाँ।
उनका विदड्रॉल जो रिफ्यूजी की तरफ दूसरे प्रांत देशों में जाने के लिए काफ़ी कठिनाइयाँ हो रही है, वो तो हमारे सामने है। उसके साथ साथ पोलैंड के अंदर जब पहुंचने के बाद भी तीन बच्चों पे हमला हुआ है, नस्ली हमला हुआ है।
जिस तरह से हमला हुआ। जी।
तो ये इसको दर्शाता है कि यूरोप का एक रेसिस्ट अंडरस्टोन अंडरटोन हमेशा रहा है जंग में, क्योंकि मत भूलिएगा तो दुनिया में जेनोसाइड, स्लेवरी, लूट, इसी से इनकी साम्राज्य की साम्राज्य की स्थापना हुई है। तो वो अंडर करंट है यूरोप में पूरी तरह से अभी भी है। और अमेरिका सेटलर कॉलोनियल स्टेट है, वहाँ के ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स को पूरे तरह से ध्वंस ध्वंस करने के बाद अफ्रीका के स्लेव कॉलोनी बनाना, ये सब तो इतिहास है।
जी।
तो उस वो इतिहास हमें भूलना नहीं चाहिए जब हम इन सब चीज़ों को देखते हैं कि जंग के खिलाफ तभी ये होते हैं जब उनके अंदर जंग होता है।
दूसरे मुल्कों पर वो जब हमला करते हैं तो वो जंग जंग नज़र नहीं आता उनको।
तब जंग नहीं होना।
जंग होता है, नज़र नहीं आता है।
हम्म हम्म
और किस पे जंग हो रहा है वो वो लोगों को भी वो नज़र नहीं, वो देख नहीं पाते हैं। तो ये एक जंग का और एक चेहरा हमारे सामने अब साफ है, नस्ली चेहरा है।
जो नस्ली चेहरा है। जी, तो निश्चित तौर पे हम इस पे आपके साथ नज़र बनाए रखेंगे। और एक बात बहुत साफ है कि हमला हो रहा है, युद्ध चल रहा है और अभी तक इतने दिन बीत जाने के बाद भी युद्ध को ख़त्म करने के लिए शांति कैसे हो, बाकी लोगों का एक रास्ता कैसे निकले, इसके प्रयास अभी बहुत कम हो रहे हैं दोनों ही तरफ से। और निश्चित तौर पे देश और दुनिया में जो अमन चाहते हैं उनके लिए यह चिंता का सबब है। शुक्रिया।